जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिरकार लगातार मिली आठवीं हार, तो rohit sharma ने दे डाला ऐसा बड़ा बयान कि सुनने के बाद आपको भी लगेगा झटका। तो दोस्तों आखिरकार क्या बोले Rohit, वो सब तो आपको यहाँ पर हम दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले आप सभी क्या मानते हो कि rohit sharma और kl rahul में से कौन है बेहतरीन कप्तान? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताना। तो चलिए अब बात करते हैं इस वीडियो के बारे में। दोस्तों LucknowSuperGiants और मुंबई इंडियंस की टीम के बीच में एक और मुकाबला खेला जा चुका है, जहां इस मुकाबले को एक बार फिर से LucknowSuperGiants की टीम ने छत्तीस रनों से जीता। दरअसल इस मुकाबले में हुआ ये कि लखनऊ की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए मुंबई इंडियंस के सामने एक सौ अड़सठ रनों का स्कोर रख पाई, जहां टारगेट मिला मुंबई इंडियंस की टीम को एक सौ उनहत्तर रनों का और मुंबई की टीम को एक सौ उनहत्तर रन बीस ओवर में बनाने थे। और जिस तरह की शुरुआत मुंबई इंडियंस की टीम की रही थी उसे देखकर तो ऐसा लग ही रहा था कि इस मुकाबले को बड़ी ही आसानी से मुंबई इंडियंस की टीम जीत जाएगी, क्योंकि rohit sharma एक धुआंधार शुरुआत मुंबई इंडियंस की टीम को दिला चुके थे और उन्होंने आज के इस मुकाबले में इकतीस गेंदों में उनतालीस रन बना दिए थे और अपनी इस पारी में उन्होंने पांच चौके और एक बड़ा छक्का भी लगाया था। लेकिन दोस्तों किसी को क्या ही पता था rohit sharma के आउट होने के बाद मैदान पर कोई भी बल्लेबाज टिक ही नहीं पाया। मुंबई इंडियंस की टीम बीस ओवर में आज के इस मुकाबले में आठ विकेट के नुकसान पर मात्र एक सौ बत्तीस रन ही बना सकती। तो वहीं इस मुकाबले में हार के बाद अब rohit sharma का बड़ा बयान सामने निकल कर आया है। जी हां दोस्तों, rohit sharma ने काफी लंबी बातचीत इस दौरान की, जहां Rohit ने बोला कि आज बैटिंग करने के लिए काफी अच्छी पिच थी। हम सभी ने सोचा था कि इस मुकाबले में अगर लखनऊ हमें कितना भी स्कोर दे दे हम आसानी से उस स्कोर को अचीव कर सकेंगे, लेकिन अंत में आकर लखनऊ की टीम के गेंदबाजों ने हमारे मैच का खेल बिगाड़ दिया। उनके मिडिल ऑर्डर गेंदबाजों ने काफी अच्छी गेंदबाजी की, हालांकि हमारे बल्लेबाजों को कुछ संभल कर बल्लेबाजी करनी चाहिए थी, लेकिन वो ऐसा कर पाने में कामयाब नहीं हो सके, जिसके चलते हम इस मुकाबले में हारे। हालांकि हमारा मिडिल ऑर्डर काफी ज्यादा कमजोर है और इस पर आगे आने वाले मैचों में हम ध्यान देंगे। तो यहाँ आगे बात करते हुए उन्होंने बताया कि लगातार हार मिलने के बाद हमारी टीम के हर एक खिलाड़ी का मनोबल अब टूटता जा रहा है और मेरी कोशिश यही रहेगी कि हर एक खिलाड़ी को दोबारा से I P L के मुकाबलों में बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए जगाया जाए। तो वहीं दोस्तों यहाँ पर rohit sharma ने आगे बात करते हुए अपनी टीम के खराब प्रदर्शन के बारे में भी चर्चा की और ऐसे में अब आप सभी की क्या राय है rohit sharma के इस बयान के बारे में और आप क्या मानते हो क्या rohit sharma आगे आने वाले मुकाबलों में वापसी कर पाएंगे या फिर नहीं? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा।